Hello friends, welcome back to my channel magical cooking with Poonam में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग ये झटपट से बनने वाली चटपटी सी चाट बनाने वाले हैं। तो देखिए, इसके लिए हमने कॉर्न चाट बनाने वाले हैं। तो यहाँ पर मैंने कॉर्न लिए थे और उसका मैंने दाना ऐसे निकाल करके तैयार कर लिया है। तो कॉर्न खरीदते समय आप ये ध्यान दें कि कॉर्न बिल्कुल नरम होना चाहिए। देखिए, उसका दाना ऐसे दबाने पर सॉफ्ट होना चाहिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि इस दानों को हम उबाल के तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने पैन में पानी चढ़ा दिया है। तो पहले हम पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे, इनको उबलने देंगे। ठंडे पानी में कॉर्न उबलने के लिए ना डालें, नहीं तो वो चिपक जाएगा। तो पानी में हम क्या करेंगे कि आधा छोटा चम्मच हम इसमें नमक डालेंगे। तो नमक डालने से जब कॉर्न हम इसमें डालेंगे तो वो उबल, उबलने के साथ नमकीन थोड़ा हो जाएगा। इसके लिए हम इसमें नमक ऐड करेंगे। तो देखिए पानी हमारा उबलने लगा है। अब हम ये जो हमने कॉर्न के दाने निकाल के रखे हैं, इनको हम उसमें ऐड करेंगे। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर आप थोड़ा ध्यान दें, नहीं तो पानी गर्म है तो कई बार हाथ पे छटकता है पानी, तो थोड़ा ध्यान से कॉर्न के दानों को पानी में ऐड करें और इनको हम अच्छे से उबाल करके थोड़ा सॉफ्ट कर लेंगे। एक पाँच मिनट तक हम इनको अच्छे से उबालेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हम एक बार ऐसे स्पून से चला देंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले प्लीज़ मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो मेरी वीडियोस को like कीजिए, शेयर कीजिए। तो देखिए हमारे कॉर्न के दाने जो हैं कितने अच्छे से बॉयल हो रहे हैं, कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में। थोड़ी ही देर में आप देखेंगे इनका कलर थोड़ा चेंज हो जाएगा और ये देखिए थोड़े डार्क कलर से दिखने लगते हैं ये। और अगर आप ऐसे पैन में ना उबालना चाहें तो आप इसको कुकर में भी दो विसिल लगा करके इसको उबाल सकते हैं। तो इस तरह से देखिए कॉर्न हमारा उबल के रेडी हो गया। अब हम इसको पानी निकाल लेंगे। तो लीजिए हमने पानी निकाल करके इसको बर्तन में निकाल लिया है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं है। अब हमको इसको ठंडा नहीं होने देना है, गर्म में ही करना है। तो यहाँ पर मैंने cucumber लिया है, हरी मिर्ची, onion, हरा धनिया और टमाटर। तो सबसे पहले हम जो हमारा कॉर्न गर्म है इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा चम्मच butter का। butter इसमें डालने से इसका टेस्ट और अच्छा आ जाएगा। गर्म में डालेंगे तो butter इसमें आसानी से पिघल करके हर दाने पे कोट हो जाएगा। उसके बाद इसको में हम डालेंगे एक कटा हुआ प्याज, बारीक काट लें प्याज को, एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ, हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ा खीरा बारीक काट करके ले लिया है। आपके पास अगर कैरी है तो कैरी भी डाल सकते हैं। थोड़े मैंने chili flaks लिए हैं और हरा धनिया डाला है मैंने और टेस्टी बनाने के लिए यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ chat masala. और इसके बाद हम डालेंगे आधा नींबू का रस, तो जिससे कि ये चाट का टेस्ट और भी दुगना हो जाएगा। तो कभी भी कब कुछ चटपटा खाने का मन करे और बच्चों को शाम को नाश्ते में बनाने के लिए अगर बच्चे छोटी मोटी भूख लगी है तो बच्चों के लिए आप ये corn की चाट बहुत आसानी से और बहुत कम टाइम में बना करके रेडी कर सकते हैं। और यकीन मानिए, ये इतना टेस्टी बनता है और दिखने में भी इतना अच्छा लगता है कि बच्चे इसको मांग मांग के खाएंगे। बहुत ही टेस्टी और corn तो हेल्दी रहता ही है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप भी इस corn के चाट की रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो मेरी वीडियोस को like.